नमस्कार दोस्तों, आज जब हम बात कर रहे हैं, आज तारीख है 18 अक्टूबर 2023 और आज यूएसए के प्रेसिडेंट इजराइल पहुँच गए हैं। दोस्तों जस्ट इमेजिन कि अभी इजराइल में युद्ध जैसी सिचुएशन है। इनफैक्ट इजराइल ने तो ऑफिशियली युद्ध डिक्लेयर कर दिया है। ऐसे समय में यूएसए के प्रेसिडेंट, दुनिया के सबसे ताकतवर देश के सबसे इंपॉर्टेंट व्यक्ति आपके देश की यात्रा पर आते हैं, तो ये किस बात का इंडिकेशन है, राइट? डिप्लोमेटिकली इस चीज को कैसे देखा जाएगा? इसी के साथ प्रेसिडेंट बाइडेन साहब जो है उनका इस यात्रा का जो एजेंडा है, कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो वो अचीव करना चाहेंगे, यूएसए अचीव करना चाहेगा, ये सारी चीजों के बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। मेरा नाम है प्रशांत मावानी, आप देख रहे हैं Study Glows। आप मेरे दूसरे लेक्चर्स क्यूरियसली एजुकेशन पर भी देख सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, आपके सेल्फ डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए we have launched a very interesting course. इसका नाम है एनएलपी फॉर एकेडमिक सक्सेस। नाम से ही पता चल गया होगा कि ये आपके एकेडमिक सक्सेस के लिए डिजाइन किया गया है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो आप स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। सारी डिटेल्स आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगी, तो do check out this course on Study Glows mobile app. Dear friends, ये जो विजिट है ना, ये विजिट एक ये भी इशारा है कि यूएसए जो है उसके लिए इजराइल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एलाई यानी कि एक मित्र देश है, राइट? और अगर इजराइल इतनी बड़ी मुसीबत में है तो यूएसए जो है वो तुरंत ही इजराइल की मदद करने के लिए पहुँच जाएगा। इस प्रकार का एक सिग्नल जो है वो यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका देना चाहता है। इसी के साथ साथ यहाँ पर जो रीजनल एस्केलेशन हो सकता है, ये जो अभी जो युद्ध स्टार्ट हुआ है, हमास ने अटैक किया, इजराइल ने युद्ध डिक्लेयर किया, तो ये और बड़ा युद्ध ना हो जाए। ऐसा ना हो कि फिर इसमें दूसरे प्लेयर्स जो है वो इसमें जंप कर दे, let's say Russia इसमें फंस जाए या फिर ईरान आ जाए, राइट, या फिर दूसरे देश जो है वो फिर इस, इस इश्यू का पार्ट बन जाए। तो यूएसए ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता है। यूएसए बेसिकली ये रीजनल एस्केलेशन को डिस्करेज करना चाहता है। यूएसए चाहता है कि ये इश्यू जो है वो जल्द से जल्द सॉर्ट आउट हो जाए। बाइडन साहब को इनविटेशन भेजा बेन्यामिन नेतन्याहू साहब ने, right, he is prime minister of Israel. I am sure आप जानते होंगे, बहुत ही फेमस व्यक्ति है बेन्यामिन नेतन्याहू, लगभग 15-20 सालों से वो पावर में है। इनफैक्ट उनका पॉलिटिकल करियर तो बहुत लंबा रहा है और बहुत कम लोग इस बात को भी जानते होंगे कि लगभग लगभग 4 दशकों से चार दशकों से बाइडन साहब और बेंजामिन नेतन्याहू जो है वो एक दूसरे को जानते हैं। तो 40 साल पुराना उनका एक प्रकार का रिलेशन है आप कह सकते हैं। और वैसे भी इसराइल और यूएसए जो है वो एक दूसरे के काफ़ी अच्छे मित्र देश हैं। दूसरा जो की मैसेज, इंपॉर्टेंट मैसेज वो यहाँ पर देना चाहते हैं वो ये है कि ईरान जो है वो अपनी लिमिट में रहे, ईरान अपनी हद में रहे, ईरान जो है वो इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व ना हो। अब हम जानते हैं, आप भी जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है कि इनडायरेक्ट ईरान का इन्वॉल्वमेंट तो इसमें रहता ही है, क्योंकि इसराइल जो है वो ईरान का नंबर वन दुश्मन है। तो अगर इसराइल को परेशान करना है या फिर इसराइल को अगर सबक सिखाना है तो कोई भी ऐसा मौका जो है वो ईरान नहीं छोड़ेगा। And I think same thing goes for Israel as well कि इसराइल के पास भी अगर कोई मौका होगा तो फिर इसराइल भी नहीं छोड़ेगा कि ईरान को कॉन्कर किया जाए या फिर उसको कॉर्नर में रखा जाए। तो ये तो चलता रहता है। चलो आर्च राइवल्स हैं, दुश्मन है, इतने बड़े दुश्मन हैं, इतने जानी दुश्मन हैं, तो ये चीज़ चलती रहेगी। लेकिन यहाँ पर इस विजिट से यूएसए ने ये सिग्नल दिया है कि बाकी के जो देश हैं जैसे कि ईरान है वो अपने लिमिट में रहे। हिजबुल्लाह नाम का जो ग्रुप है जिसको डायरेक्ट सपोर्ट ईरान का मिलता है, और ये हिजबुल्लाह जो है ये लेबनान में एक्टिव रहता है, और ख़ास करके जो इसराइल का नॉर्दर्न रीजन है और लेबनान का सदर्न रीजन जो है, तो क्योंकि इसराइल और लेबनान जो है वो एक दूसरे के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, ऊपर लेबनान है नीचे इसराइल है, तो लेबनान का जो सदर्न रीजन है वहाँ पर हिजबुल्लाह काफ़ी एक्टिव है। और अभी ये भी खबरें आ रही थी, एक कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ने ये भी कहा कि इसराइल और ये जो लेबनान की बॉर्डर है उस पर इसराइल और हिजबुल्लाह के बीच में थोड़े बहुत इश्यूज हुए, थोड़ी बहुत स्क्रीमाइजेस हुई, राइट, थोड़ी बहुत फायरिंग हुई, शेलिंग हुई, इस प्रकार की एक्टिविटीज हुई। तो यूएसए, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया ना कि यूएसए का नंबर वन एजेंडा जो है वो ये भी है कि इसराइल हमारा सबसे इंपॉर्टेंट दोस्त मित्र, मित्र देश है, दोस्त है। सेकंड थिंग is कि वो चाहते हैं कि रीजनल स्क्रिमाइसेस जो है वो ना बढ़े, यहाँ पर एस्केलेशन ना हो, तो ये भी एक स्ट्रॉन्ग मैसेज वो देना चाहते हैं। इसी के साथ इसराइल के बारे में आप जानते हैं कि इसराइल एक बहुत बड़ी तैयारी कर रहा है। इसराइल शायद गाजा पर ग्राउंड ऑफेंसिव करेगा, शायद, और यहाँ पर शायद शब्द का ही इस्तेमाल हमें करना पड़ेगा बिकॉज इसराइल थोड़ी पहले से एडवांस में बताएगा कि ये चीज़ हम करेंगे। ऑफिशियली इसराइल ने ऐसी कोई भी बात नहीं कही है। इसराइल के डिफेंस के स्पोक्स पर्सन जो है उन्होंने भी कहा था कि Israel will do something surprising, कुछ अलग करेगा इसराइल, अलग अलग करने के बारे में सोच रहा है इसराइल, राइट। तो लेकिन एक रास्ता है, एक चीज़ जो देखी जा सकती, मीन्स हो सकती है, पॉसिबिलिटी है, तो that is ground offensive. Ground offensive का मतलब यह है कि गाजा के अंदर इसराइल की आर्मी जो है वो घुस जाएगी, इसराइल की मिलिट्री अंदर घुसेगी और फिर जो जो लोकेशंस हैं वहाँ पर जाकर एरिया को डोमिनेट किया जाएगा, राइट। एक एक छोटे छोटे एरिया को लेकर डोमिनेशन करते हैं, तो इसको एरिया डोमिनेशन स्ट्रेटेजी कहते हैं मिलिट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो बाइडन साहब इस मीटिंग में जाएँगे तो टॉप इजरायली ऑफिशियल से मिलेंगे, ऑफकोर्स वो वॉर कैबिनेट को मिलेंगे, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर होंगे, राइट, और ऑफिशियल्स होंगे इसराइल के। तो उनके साथ ये जो मीटिंग करेंगे बाइडन साहब, तो वो देखेंगे कि भाई इसराइल की मिलिट्री स्ट्रेटेजी क्या है, ये समझने का प्रयास करेंगे। दूसरी चीज़, पूरा अगर आप ऑपरेशन कर रहे हैं तो उसकी स्पीड क्या होगी, उसका पेस क्या होगा, राइट। और ऑफ कोर्स एक चीज़ जो उनके दिमाग में कंटिन्यूसली होगी कि ये सारी चीज़ें जो हैं उसका अंत कब आएगा, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न होगा। Now the thing is dear friends, Palestine के जो हेड है, प्रेसिडेंट है पैलेस्टीनियन अथॉरिटी, मोहम्मद अब्बास साहब, राइट। भारत के भी ऑफिशियल रिलेशंस पैलेस्टाइन के साथ काफ़ी रीजनेबल है, काफ़ी अच्छे हैं I would say. तो मोहम्मद अब्बास साहब जो हैं वो हमारे देश की यात्रा पर भी आए थे, आई थिंक 2018 में या फिर 2019 में वो हमारे देश की यात्रा पर आए थे। और मोदी साहब जो हैं वो भी पैलेस्टाइन गए थे, राइट। पहले इसराइल गए, इसराइल के बाद वो भारत आए और कुछ समय के बाद जब मौका मिला तब वो पैलेस्टाइन गए। और पैलेस्टाइन के जो प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद अब्बास साहब, तो वो हमारे देश की यात्रा पर भी आए थे। ये बात मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इंडिया जो है उसके रिलेशनशिप यहाँ पर काफ़ी बैलेंस्ड हैं, काफ़ी बैलेंस्ड है। ऑफिशियली भी अगर आप मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्टेटमेंट्स को पढ़ेंगे then you will find कि इंडिया जो है वो इसराइल को सपोर्ट कर रहा है नो डाउट, क्योंकि इसराइल पर टेररिस्ट अटैक हुआ है, लेकिन भारत ऐसा नहीं कह रहा है कि पैलेस्टाइन को हम रिजेक्ट कर रहे हैं, you know. तो यहाँ पर रिलेशंस काफ़ी बैलेंस्ड है। हाँ, अगर आप ट्विटर, फेसबुक या फिर ऐसी चीज़ों में से कंटेंट पढ़ रहे हैं या फिर अपडेट्स ले रहे हैं तो फिर वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपको बताएं, मीन्स बहुत सारे लोगों के सेंटिमेंट्स जो हैं वो इसराइल के साथ हो सकते हैं, राइट। ऐसा कहा जा सकता है कि भाई मीन्स ऐसे सारे प्लेटफॉर्म्स पर ऐसी सारी चीज़ें चल रही होती है, but we are not here to discuss all those things, is it. अब मोहम्मद अब्बास साहब की बात यहाँ पर हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनकी एक मीटिंग जो है ऑफिशियल मीटिंग बाइडन साहब के साथ होने वाली थी, और सिर्फ बाइडन साहब के साथ नहीं, उनके साथ साथ मिड मिडिल ईस्ट के इंपॉर्टेंट लीडर्स, खास करके दो ऐसे देश जो यहाँ से ये दोनों देशों के साथ सटे हुए हैं। एक तो है जॉर्डन, तो जॉर्डन के किंग अब्दुल्ला द्वितीय और प्रेसिडेंट फतेह अल सीसी, ये इजिप्ट के हैं, राइट। तो इन दोनों के साथ मीटिंग्स होने वाली थी और ये मीटिंग जो है ये जॉर्डन में होने वाली थी, राइट। जॉर्डन का जो कैपिटल है वहाँ पर ये मीटिंग होने वाली थी और अब्बास साहब जो हैं अब वापस चले गए हैं रामल्ला, यानी कि वेस्ट बैंक जो है उसका जो कैपिटल है रामल्ला, वहाँ पर वापस चले गए। पता है क्यों? क्योंकि ये मीटिंग अब फाइनली कैंसिल हो चुकी है। This is a big update कि इतनी बड़ी मीटिंग जो है उसमें से मोहम्मद अब्बास साहब ने स्टेप आउट कर लिया है और इसके पीछे जो मेन रीज़न बताया जाता है it is of course कि जो गाज़ा में एक हॉस्पिटल थी, राइट, इस हॉस्पिटल को हमास चलाता है, तो ये हॉस्पिटल जो है उस पर स्ट्राइक हुई है और इस एयर स्ट्राइक हुई है या फिर कोई मिसाइल की स्ट्राइक हुई है। अभी इस पर और ज़्यादा रिपोर्ट्स बाकी हैं, लेकिन ये गाज़ा की हॉस्पिटल जो है वो गिर गई और इसके गिरने से 500 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई है। और गाज़ा की हेल्थ मिनिस्ट्री जो है उसने इजराइल इजराइल पर यह इल्ज़ाम लगाया है कि आपने ये ब्लास्ट किया है। इजराइल की मिलिट्री जो है वो कह रही है कि हमारा इसमें किसी भी प्रकार का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो ये जो गाज़ा में जो एक हॉस्पिटल गिरी है तो इसकी वजह से ये मीटिंग जो है वो मोहम्मद अब्बास साहब ने कैंसिल कर दी है, वो वापस चले गए। और ये जो मीटिंग है उसका एजेंडा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था कि क्या है कि बाइडन साहब जो है वो इसराइल के बाद जॉर्डन जाने वाले थे और यहाँ पर वो ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स को डिस्कस करने वाले थे, राइट, कॉन्फ्लिक्ट के एलिमेंट्स, ये सारी चीज़ें। और जॉर्डन और इजिप्ट ये दोनों देश जो है वो ये युद्ध को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित है क्योंकि उनकी अब कैपेसिटी नहीं है कि वो अब वो और ज़्यादा रेफ्यूजीज जो हैं उनको पनाह दे सके। जॉर्डन और इजिप्ट दोनों की फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है कि वो और ज़्यादा रेफ्यूजीज को हैंडल कर सके। तो उनके लिए तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग थी क्योंकि उनको पता है कि झगड़ा इन दोनों के बीच में होगा, प्रॉब्लम्स हमारे लिए क्रिएट होंगे। तो वो तो चाहते थे कि यूएसए के प्रेसिडेंट आए और इसमें कोई हम एक सॉल्यूशन हमें मिले, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये इंसिडेंट के बाद ये मीटिंग जो है वो कैंसिल हो चुकी है। बाइडन साहब ने ऑफिशियली कॉन्डोलेंसेस भी दिया है, अपना दुख व्यक्त किया है ये गाजा हॉस्पिटल में जो एक्सप्लोजन हुआ है इसको लेकर। और बाइडन साहब जो हैं उन्होंने ये भी प्रॉमिस की है कि ऑफिशियली ये सारी चीज़ें जो है वो वाइट हाउस ने पब्लिश की और बताया कि जो अपने प्लेन में सवार हुए उससे पहले बाइडन साहब ने ये भी अनाउंस किया है कि वो जो ये मीटिंग कैंसिल हुई है ना जॉर्डन में, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, मीटिंग भले ही कैंसिल हुई, लेकिन यहाँ के जो लीडर्स हैं उनके साथ उनका डायरेक्ट एंगेजमेंट कंटिन्यूज रहेगा। यानी कि वो अल सीसी साहब के साथ, जो किंग हैं अब्दुल्ला उनके साथ, और इसराइल में तो वो जा ही रहे हैं, और जो पैलेस्टाइन के हैं मोहम्मद अब्बास साहब, तो ये सारे लोगों के साथ उनका एक टच में वो रहेंगे और डिस्कशंस जो है वो चलती रहेगी। गाज़ा के लिए उन्होंने कहा है कि ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स और कॉन्फ्लिक्ट एलिमेंट्स जो हैं इन पर डिस्कशन होगी। This is a very very important thing, right. USA ऐसा मत समझिएगा आप, बहुत सारे लोग यही समझेंगे कि यूएसए जो है वो सिर्फ एक ही चीज़ करेगा कि इसराइल को पैसे और सारी चीज़ें प्रोवाइड करेगा और कहेगा कि आप गाज़ा को डिस्ट्रॉय कर दीजिए। ऐसा नहीं है, this is fake thing. Diplomacy में इस प्रकार से डिसीजंस नहीं लिए जाते और ख़ास करके सिविल सर्विसेज की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के आपको ये मैच्योरिटी दिखानी पड़ेगी, आपको चीज़ों को अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा, रीड बिटवीन द लाइंस करना पड़ेगा।
यूएसए जो है वो यहाँ पर गाज़ा जो है ना, गाज़ा को भी ह्यूमैनिटेरियन एड्स, क्योंकि वहाँ पर कितने दिनों से पानी नहीं है, एज we know electricity नहीं है, राइट, दूसरी बेसिक फैसिलिटीज़ वहाँ पर आज अवेलेबल नहीं है। तो ये सारी चीज़ों में जस्ट इमेजिन कि वहाँ के लोग जो हैं उनकी क्या हालत हुई होगी। तो यूएसए वहाँ के जो मासूम लोग हैं जिनका कोई हमास के साथ लेना देना नहीं है, राइट, तो उनको सपोर्ट प्रोवाइड करने की बात जो है वो यूएसए करेगा। और इस पर भी एक लेटेस्ट अपडेट जो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। और इन चीज़ों के पीछे भी एक रीज़न है दोस्तों, अगर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है ना तो कॉन्फ्लिक्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर मुझे एक और इंटरेस्टिंग चीज़ ऐड करने का एक मौका मिला है, I would like to add here. आपने शायद एक किताब का नाम सुना होगा, the art of war, right, Sun Tzu की ये किताब है। जैसे हमारे देश के चाणक्य है, वैसे चाइना के चाणक्य अगर कोई है तो that is Sun Tzu. तो सन त्सु जो है उन्होंने अपनी किताब में, मीन्स अपनी जो स्ट्रेटेजी है मिलिट्री स्ट्रेटेजी में, उन्होंने कहा है कि कभी भी ऐसा मत कीजिए कि आप अपने दुश्मन को हर एक तरफ से, मीन्स चारों तरफ से घेर ले, ऐसा मत कीजिए। आप हमेशा अपने दुश्मन के लिए एक एग्जिट गेट जो है वो ओपन रखिए। अगर आपने सारे दरवाजे उसके लिए बंद कर दिए तो फिर वो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा, उसको आपको डिस्ट्रॉय करना ही पड़ेगा। लेकिन जब आप एक एग्जिट का रास्ता रखते हैं तो क्या होता है कि उसको एस्केप करने का मौका मिलेगा। तो अगर यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस नहीं दी गई तो फिर जो बाकी के सपोर्टर्स हैं, जो भी गाजा स्ट्रिप में रहने वाले लोगों को सपोर्ट करने वाले अगर कोई दूसरे भी देश हैं, अरेबिक कंट्रीज हैं, तो फिर उनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा और फिर ये कॉन्फ्लिक्ट अपने हाथ में से चला जाएगा, you know. तो ये चीज़ ना हो, इसके लिए ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस प्रोवाइड करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। This is how diplomacy works, right. अब रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स जब से इसराइल ने स्टार्ट की है तो 2700 से ज़्यादा लोग जो हैं उनकी मृत्यु हुई है, उससे कई गुना ज़्यादा 10,000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो इंजर्ड हुए हैं। और ऑफ कोर्स जो गाज़ा है तो उसको सीज़ किया है, उस पर सीज़ इम्पोज कर दी है, कोई बाहर नहीं जा सकता, अंदर नहीं जा सकता, और हज़ारों ट्रुप्स जो हैं वो बॉर्डर्स पर डिप्लॉय भी कर दिए हैं। एक खबर ये भी आ रही है कि बाइडन साहब जो हैं वो एक बहुत बड़ा फॉरेन एड पैकेज भी रिलीज कर सकते हैं और यूक्रेन के साथ साथ इसराइल को भी एक बहुत बड़ा पैकेज दिया जा सकता है। अब ये सारी चीज़ें उनको इंटरनल पॉलिटिक्स में डिस्कस करनी हो, इन द सेंस कि वहाँ से अप्रूवल लेना पड़ेगा उनकी कांग्रेस में से, यानी कि यूएसए की पार्लियामेंट से, but we have to wait and watch. ये भी बातें जो हैं वो चल रही हैं। दूसरी चीज़ आपको पता है, जब यूक्रेन में युद्ध हुआ था, युद्ध की शुरुआत हुई, उस समय पर बाइडन साहब जो हैं वो यूक्रेन गए थे आज वो इसराइल गए हैं तो कहीं ना कहीं यूएसए जो है वो इस चीज़ को दिखाने की कोशिश कर रहा है और ये बात प्रूव भी कर रहा है कि दुनिया में अगर कहीं पर बड़े एस्केलेशंस हो रहे हैं, युद्ध जैसे सिचुएशन हो रही है, तो भले ही ये लॉन्ग टर्म के लिए हो, शॉर्ट टर्म के लिए हो, लेकिन यूएसए जो है will take a active part. USA चुप बैठेगा नहीं और यूएसए के अलावा दूसरा कोई ऐसा देश आज केपेबल भी नहीं है कि वो वहां पर जा सके। This is a reality. तो अपनी जो पॉलिसी है फॉरेन पॉलिसी, तो उसमें यूएसए का ग्लोबल रोल हमेशा रहा है और आगे भी रहेगा। ये चीज़ वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ये बात वो प्रूव कर रहे हैं। और इसी के साथ साथ वो पर्सनल डिप्लोमेसी पर भी काफ़ी ज़्यादा जोर दे रहे हैं कि पर्सनल डिप्लोमेसी से आप बड़े बड़े सॉल्यूशंस जो हैं वो निकाल सकते हैं। देखिए, अभी तक क्या था कि स्टार्टिंग के टाइम पर यूएसए का फुल सपोर्ट था इसराइल को, लेकिन अब धीरे धीरे क्या किया, देखिए आप इसराइल अभी बहुत गुस्से में है, तो इतना गुस्से में है तो आप उनको तुरंत ही कैसा कहेंगे कि भाई गाजा को ह्यूमैनिटेरियन एड, तो इसराइल और ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा क्योंकि अभी वो उस मूड में ही नहीं है। लेकिन अभी कुछ दिन बीत गए, अब वहाँ पर फेस टू फेस मीटिंग्स होगी। जब बाइडन साहब वहाँ पर जाएंगे तो इसराइल को सपोर्ट देने के साथ साथ वो गाजा ह्यूमैनिटेरियन एड जो है उसके बारे में भी उसका एनवलोप भी पुश करेंगे ताकि ये मिडल ईस्ट में पूरा बड़ा अनरेस्ट ना हो जाए। और इस चीज़ को लेकर जो ब्लिंकन साहब हैं, राइट, तो उनके फॉरेन मिनिस्टर जो है यूएसए के, तो वो अरबी और इजरायली लीडर्स के साथ बहुत लंबी लंबी मीटिंग्स कर रहे हैं। तेल अवीव में कुछ 7.5 आवर्स एक लंबी मीटिंग चली और फाइनली इस मीटिंग में इसराइल को इस बात पर मनवा लिया है कि गाज़ा जो है उसमें ह्यूमैनिटेरियन एड जो है वो पहुंचनी चाहिए। इसराइल की सरकार ने छूट दे दी है कि नहीं, कोई बात नहीं है, ये चीज़ जो है वहां पर होनी चाहिए। तो इसका एक ग्रीन सिग्नल जो है वो मिल चुका है। तो this itself is a big achievement as you can see, right. तो this are the things that are going on. तो ये है बाइडन साहब की जो मीटिंग है या फिर अभी जो मीटिंग चल रही है उसका एक पूरा एजेंडा जो है, तो इसका एक बिग पिक्चर और इसी के साथ साथ कुछ छोटी छोटी डिटेल्स जो हैं, प्रिसाइज डिटेल्स भी हमें कवर करने की कोशिश की है। एज we all know कि आज भी गाजा जो है उसमें डेथ टोल जो है वो बढ़ता ही जा रहा है। तो we don't want कि यहाँ पर एक नेक्स्ट लेवल का वॉर हो, राइट। लेट्स होप कि जल्द से जल्द ये चीज़ें जो है वो रुक जाए। Let's hope for the best. And that's basically everything from my side. This is Prashant Mavani. आप देख रहे हैं Study Glows. आप मेरे लेक्चर्स क्यूरियसली एजुकेशन पर भी देख सकते हैं। डियर फ्रेंड्स, ये जो कोर्स है ना, ये डॉक्टर मयूरिका दास ने डिज़ाइन किया है। डेढ़ दशक से ज़्यादा का अनुभव है साइकोलॉजी में मयूरिका दास जी का, और चीज़ें जो उन्होंने कवर की हैं कि स्टडी के मोटिवेशन को कैसे और बढ़ाया जा सकता है। प्रोक्रेस्टिनेशन जो है ये एक ऐसी आदत है जो बहुत सारे सक्सेसफुल लोगों के अंदर भी होती है। बहुत सारी मीन्स आज जहाँ पर होते हैं उससे कई गुना अच्छे लेवल पर हो सकते हैं बिकॉज ऑफ दिस प्रोक्रेस्टिनेशन नहीं पहुंच पाते। तो ये चीज़ जो है उसको हम कैसे ओवरकम कैसे कर सकते हैं, सुपर कंसंट्रेशन को कैसे डेवलप कर सकते हैं, ये सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें अवेलेबल है इस कोर्स में। और ये कोर्स जो है ये Study Glows पर अवेलेबल है। Do check it out, right? It is available on our app. I see you soon. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।